होली आने वाली है और हम घर में बहुत सारे पकवान बनाते हैं, मिठाइयाँ बनाते हैं। हम इंतज़ार करते हैं कि कोई भी फेस्टिवल आएगा और उसमें हम ढेर सारे पकवान बनाकर रेडी करेंगे और घर में फैमिली, बच्चों को सबको बहुत ही ज़्यादा पसंद आते हैं। हेलो फ्रेंड, मैं अनामिका आपका स्वागत करती हूँ मेरे चैनल cooking with confidence में। तो आज मैं लेकर आई हूँ बहुत ही टेस्टी पकवान होली स्पेशल। तो चलिए देखते हैं इन्हें कैसे बनाना है। सबसे पहले अगर आपने मुझे अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाकर मुझे सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा, जिससे मेरी आने वाली वीडियो के सारे नोटिफिकेशन मिलते रहें। और अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगती है, मेरे रेसिपीज आपको पसंद आते हैं, तो आपकी फैमिली फ्रेंड में मेरे वीडियो को शेयर ज़रूर करिएगा। तो चलिए देखते हैं कि कैसे बनाना है। तो सबसे पहले मैं बनाने वाली हूँ बेसन और सूजी के लड्डू। तो चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले मैंने सूजी ली है। तो ये देखिए आप, एक कप सूजी है। ये नॉर्मल वाली सूजी का यूज़ किया है मैंने। अगर आपके पास थोड़ी सी बारीक वाली सूजी है तो आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं। और एक कप मैंने सूजी ली है और एक कप ही मैंने बेसन लिया है। तो चलिए अब आगे की प्रोसेस में चलते हैं। तो सबसे पहले मैंने एक बड़ी सी प्लेट ले ली है। थाली बोलते हैं आप, क्या बोलते हैं इसको? मैं इसे प्लेट बोलती हूँ, परात भी बोलते हैं मेरे यहाँ। तो सबसे पहले मैंने इसमें सूजी डाल दी है और उसके बाद में मैंने इसमें बेसन डाल लिया है और अब मैं इसमें डाल रही हूँ घी। तो लगभग तीन से चार छोटे चम्मच में इसमें घी डाल रही हूँ मोयन के लिए। तो ये देखिए चार चम्मच मैंने इसमें घी डाल दिया है, देसी घी का यूज़ कर रही हूँ मैं। और इस तरह से हाथों से बढ़िया से इसमें मोयन कर लूँगी। तो ये देखिए आप चाहे तो दोनों हाथों से इस तरह से मल मल के बढ़िया से इसमें मोयन कर लें। तो ये देखिए आप कितने बढ़िया से ये दानेदार हो गया है और बढ़िया से इस तरह से ये लड्डू जैसे बन रहा है, यानी कि हमारा जो मोयन है वो बढ़िया से इसमें हो गया है। और अब हम आगे की प्रोसेस में चलते हैं। तो मैंने थोड़ा सा गुनगुना पानी लिया है जिससे जो हमारी सूजी है ना वो बढ़िया से फूल जाएगी। तो बहुत ज़्यादा गर्म पानी का यूज़ नहीं कर रही हूँ मैं, थोड़ा सा नॉर्मल पानी है। और ये देखिए बढ़िया से हमने डो बनाकर रेडी कर लिया है, रेस्ट करने के लिए रख दिया है इसे आधे घंटे के लिए। तो आधा घंटा हो चुका है और ये देखिए ये बढ़िया से सॉफ्ट हो गया है और मैं छोटे-छोटे से इसमें से बॉल्स निकाल लूँगी, यानी कि छोटे-छोटे से पेड़े कट कर लूँगी इस तरह से। तो ये देखिए एक बॉल बन गया है और इस तरह से हाथों से प्रेस कर दूँगी मैं। ये देखिए आड़ा टेढ़ा कैसे भी ये बन जाए इसी तरह से, क्योंकि हम इसे फ्राई करेंगे। तो ये देखिए एक हमने बनाकर छोटी सी टिक्की टाइप बनाकर रेडी कर ली है और इसे फोक से हमने अच्छे से प्रिक कर दिया था, जिससे कि जो हम इसे फ्राई करेंगे ना तो इसमें ये फूलेगा नहीं, इसी तरह से ये जैसा है वैसा ही रह जाएगा। अगर ये फूल जाएगा तो ये क्रिस्पी नहीं फ्राई होगा। तो ये देखिए मैंने सबसे पहले एक पैन ले लिया है जिसमें मैं घी डाल रही हूँ। तो ये मेज़रमेंट में लगभग 500 ग्राम होगा और घी को मैंने अच्छी तरह से गर्म कर लिया है और गैस की फ्लेम को मैंने लो ही रखा है। हमें हाई फ्लेम में इन्हें फ्राई नहीं करना है, आराम से फ्राई होने देना है, नहीं तो ये क्रिस्पी नहीं होंगे और बीच में जो अंदर से कच्चे कच्चे रह जाएँगे। तो ये देखिए, इन्हें बढ़िया से मैंने फ्राई कर लिया है और इन्हें एक बार फ्राई करने में लगभग 10 से 12 मिनट लगा है। तो ये देखिए कितने बढ़िया से ये फ्राई हो गए हैं, बहुत ज़्यादा गोल्डन कलर नहीं आया है, एकदम लाइट गोल्डन कलर इसका आया है। तो ये देखिए इस तरह से मैं सारी जो हमारी टिक्कियाँ हैं उनको फ्राई कर लिया है मैंने और इन्हें निकाल लेती हूँ। तो इन्हें मैंने निकाल लिया है और इसी तरह से जितने भी बचे हैं उनको सबको मैं इसी में फ्राई कर लूँगी। गैस की फ्लेम को लो ही रखना है, हाई बिल्कुल भी नहीं करना है, एकदम आराम से इन्हें फ्राई होने देना है। तो ये देखिए सारे मैंने फ्राई कर लिए हैं और इन्हें ठंडा कर लिया है और इस तरह से मैं सारे जो हमारी बेसन और सूजी की टिक्कियाँ हैं इन्हें मैं तोड़ लेती हूँ। तो ये देखिए कितने बढ़िया से क्रिस्पी और खस्ता सिके हैं ये। तो सारी जो टिक्की हैं मैंने हाथों से इस तरह से इन्हें तोड़ लिया है क्योंकि हम इन्हें बारीक पीसने वाले हैं, एकदम बारीक चूरा बनाने वाले हैं। तो सारे मैंने इनको तोड़ लिया है और अब ले लिया है मैंने एक मिक्सिंग जार। तो सारा मिक्सचर मैं इसमें डाल दूँगी। ये देखिए मैंने इसे डाल दिया है और अब मैं बढ़िया से इसे एकदम बारीक चूरा बना लूँगी। तो ये देखिए बढ़िया से ये एकदम बारीक पिस गया है, एकदम बारीक पाउडर बना लिया है मैंने और ये कितने बढ़िया से दानेदार अच्छे से बारीक हो गया है और अब मैं इसे निकाल लेती हूँ। तो ये देखिए जिस प्लेट में हमने डो बनाया था ना बेसन और सूजी का, उसी प्लेट में मैं निकाल लूँगी। तो ये देखिए और जो भी इसमें छोटे छोटे टुकड़े रह गए हैं चंक्स, वो सारे निकाल के मैं दोबारा इसमें पीस लूँगी। तो सारे चंक्स मैंने निकाल लिए हैं और अच्छी तरह से एकदम बारीक पाउडर बना लिया है। और अब मैं डाल रही हूँ इसमें चीनी। तो ये देखिए आप, लगभग आधा छोटा कप चीनी है तो मैं डेढ़ कप चीनी का यूज़ कर रही हूँ। तो एक कप मैंने इसमें डाल दी है और आधे कप और डाल रही हूँ। तो इसको मैंने पाउडर बना लिया था। अगर आपके पास जो चीनी का पाउडर मार्केट से लाते हैं ना हम, अगर वो है आपके पास तो आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद मैंने इसमें कुछ ड्राई फ्रूट डाले हैं। अगर आप डालना चाहते हैं तो आप डाल सकते हैं, वरना आप जो भी चीज़ इसमें से स्किप करना चाहते हैं आप कर सकते हैं। उसके बाद मैंने इसमें इलायची पाउडर डाल दिया है फ्लेवर के लिए और मैंने सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर दिया है। ये देखिए सारा मिक्सचर मैंने मिक्स कर दिया है, चीनी और सूजी सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई हैं। और ये देखिए अब मैं इसमें घी डाल दूँगी। तो जिस घी में हमने इनको फ्राई किया था ना, वही बचा हुआ घी मैं इसमें डाल दूँगी। और इसके ऊपर से दो चम्मच घी और डालूँगी मैं, दो बड़े चम्मच। और मैं सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेती हूँ। चीज़ें अच्छी तरह से मिक्स हो गई हैं। ये जो लड्डू हैं ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। हम जो नॉर्मल बेसन के लड्डू बनाते हैं ना, उससे ज़्यादा ये टेस्टी लगते हैं। आप एक बार इन्हें ज़रूर ट्राई कीजिएगा।
तो ये देखिए, इसका छोटा छोटा सा पोर्शन मैंने ले लिया है। जितना बड़ा या छोटा लड्डू आप बनाना चाहते हैं, आप उतना पोर्शन इसमें से ले लें। और ये देखिए, बढ़िया से हाथों से प्रेस कर करके एकदम बढ़िया से मैंने बनाकर रेडी कर लिया है और इसी तरह से हम सारे लड्डू बना लेंगे। तो ये देखिए, हमारे सारे लड्डू बनकर रेडी हो गए हैं और अब मैं कर लेती हूँ इसकी बढ़िया सी प्लेटिंग। एकदम हलवाई स्टाइल सूजी और बेसन के लड्डू बनकर रेडी हो चुके हैं फ्रेंड। आपको ये रेसिपी कैसी लगी आप कमेंट ज़रूर कीजिएगा। और अब मैंने कर ली है इसकी बढ़िया सी प्लेटिंग और ऊपर से पिस्ता से मैंने इसे गार्निशिंग कर दी है। वैसे तो हमने इसमें ड्राई फ्रूट डाले हैं और आप देख रहे हैं कि इसमें ड्राई फ्रूट्स अलग से ही दिख रहे हैं जब हमने लड्डू इसे बनाए हैं, लेकिन ऊपर से गार्निशिंग भी ज़रूरी है। अगर ये अच्छे दिखेंगे तभी तो आप अपने घर में ट्राई करेंगे इनको। तो ये देखिए हमारे जो सूजी और बेसन के टेस्टी यमी हेल्दी लड्डू बनकर रेडी हो चुके हैं। मैं आपको इन्हें तोड़कर दिखाती हूँ। ये देखिए कितने बढ़िया से ये टूट पा रहे हैं, कितने बढ़िया सॉफ्ट बनकर रेडी हुए हैं। फ्रेंड, ये आपके घर में बड़े छोटे बच्चों हर किसी को पसंद आने वाले हैं। आपको भी अच्छे लगे हैं, मेरी मेहनत आपको अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। और अब हम बनाते हैं हमारी दूसरी रेसिपी। तो ये मैं बनाने वाली हूँ पोहा का चूड़ा। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाना है। सबसे पहले मैंने एक पैन ले लिया है और उसमें ऑयल अच्छी तरह से गर्म कर लिया है एकदम हाई फ्लेम में। तो सबसे पहले मैं मूंगफली फ्राई कर रही हूँ। तो ये देखिए कि स्पाइडर में मैंने मूंगफली को डाल लिया है और इसे बढ़िया से मैंने फ्राई कर लिया है। ये देखिए कितने बढ़िया से ये हल्के से गोल्डन ब्राउन हो गए हैं, मूंगफली में क्रैक्स आ गया है और इसे मैं एक बोल में निकालते जाऊँगी। उसके बाद मैं इसमें सूखा नारियल ले रही हूँ। अगर आप नहीं खाना चाहते हैं तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। और नारियल भी बढ़िया से फ्राई हो गया है और सेम स्पाइडर में मैं इसमें किशमिश फ्राई कर रही हूँ। तो ये देखिए बढ़िया से हमारी किशमिश भी फूल गई हैं और इसी में मैं हरी मिर्च को फ्राई कर लूँगी। तीन से चार तीखी वाली हरी मिर्च ली है मैंने और इन्हें मैंने बढ़िया से फ्राई कर लिया है और इसे भी सारे मिक्सचर को मैं एक बोल में ट्रांसफ़र करते जा रही हूँ। और अब मैंने पोहा लिया है तो ये मेजरमेंट में लगभग दो कप पोहा होगा। तो ये देखिए बढ़िया से कितने अच्छे से ये फ्राई हो गए हैं और इसे भी मैं एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेती हूँ और बचे हुए पोहा को भी मैं इसी में फ्राई कर लूँगी। तो हमारा सारा पोहा बढ़िया से फ्राई हो गया है। ये देखिए एक बार में इस तरह से मैंने निकाल लिया है और जो बचा हुआ था उसे भी मैंने फ्राई कर लिया है। अब मैं इसमें करी पत्ती को फ्राई कर लूँगी। तो ये देखिए मैंने 15 से 20 करी लीव्स लिए हैं बड़े वाले और इसे भी मैंने बढ़िया से फ्राई कर लिए हैं।
ये देखिए, और सारी चीज़ों को मैंने एक बोल में ट्रांसफ़र कर लिया है और अब हम चलते हैं आगे की प्रोसेस में। तो मैं बनाने वाली हूँ चूड़ा के लिए मसाला। एक छोटा सा बोल ले लिया है, जिसमें एक छोटा चम्मच मैंने देगी लाल मिर्च ली है, एक चम्मच मैंने इसमें काला नमक लिया है, दो पिंच लगभग हींग ली है मैंने और दो बड़े चम्मच मैंने इसमें चाट मसाला लिया है। और आप चाहे तो इसमें कुटी हुई काली मिर्च का भी यूज़ कर सकते हैं। और सारे मसाले को मैंने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है, ये देखिए। और अब हम चलते हैं आगे के प्रोसेस में। तो ये देखिए मैंने सारे मिक्सचर को एक बोल में फ्राई करके रख लिया था। अब इसमें मैं मसाला डाल देती हूँ और इसे अच्छी तरह से मैं मिक्स कर दूँगी। ये देखिए बढ़िया से अच्छी तरह से मैं इसे मिक्स कर लूँगी। आप चाहे तो ऊपर से जैसे हम जो चने वाले आप थोड़ा सा उछाल कर फ्राई करके देते हैं ना मिक्स करके, आप उस तरह से भी इसे मिक्स कर सकते हैं। तो ये देखिए बढ़िया से मिक्स हो गया है और अब मैं इसमें डाल देती हूँ हल्दी पाउडर थोड़े से कलर के लिए। आप चाहे तो इसे इस तरह से भी खा सकते हैं, ये ऐसे भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगा, पर थोड़ा सा कलरफुल हो जाएगा तो ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो मैंने थोड़ी सी हल्दी इसमें डाल दी है और अब मैं सारी चीज़ों को मिक्स कर लूँगी। ये देखिए, और ये चूड़े में जो पपड़ी डालते हैं ना हम, ये इसे मैं फ्राई करना भूल गई थी तो मैंने इसे लास्ट में फ्राई किया है और लास्ट में ही हमारे चूड़े में डाला है। आप इसे पहले ही फ्राई कर लें। तो ये देखिए मैंने इसे फ्राई कर लिया है और हमारे जो पोहा का चूड़ा है उसमें मैंने डाल दिया है इसे और इसे मैंने बढ़िया से मिक्स कर दिया है। तो ये देखिए हमारी जो टेस्टी टेस्टी यमी नमकीन है होममेड बनकर रेडी हो गई है फ्रेंड, होली स्पेशल। ये देखिए मैं आपको हाथों से तोड़कर दिखाती हूँ। ये देखिए आवाज़ आ रही है ना आपको, कितने बढ़िया से क्रिस्पी करारी बनकर फ्राई हुई है ये। और अब मैंने इसे एक एयर टाइट कंटेनर में रख लिया है, बढ़िया से इसकी प्लेटिंग कर ली है। फ्रेंड आपको रेसिपी कैसी लगी कमेंट ज़रूर करिएगा। और अब हम चलते हैं हमारी तीसरी रेसिपी में। तो अब मैं बनाने वाली हूँ हैदराबादी खजूर। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं गेहूं का आटा ले रही हूँ। आप चाहे तो आधा मैदा और आधा आटा भी ले सकते हैं। मैंने दो कप गेहूं का आटा लिया है। आधा छोटा कप मैं इसमें सूजी डाल रही हूँ। सूजी ये बारीक वाली सूजी है। अगर आपके पास मोटे वाली सूजी है तो आप एक मिक्सिंग जार में डाल के इसे थोड़े से बारीक कर लें। और सूजी मैंने इसमें डाल दी है। उसके बाद मैं इसमें चीनी डालने वाली हूँ। तो चीनी मेरे पास पिसी हुई नहीं है तो मैं इसे एक मिक्सिंग जार में डाल के बारीक चूरा बना लूँगी। मैंने एक मिक्सिंग जार ले लिया है और इसमें मैं चीनी को डाल दूँगी। तो ये देखिए मैंने चीनी डाल दी है इसमें और दो इलायची डाल रही हूँ मैं फ्लेवर के लिए। तो इसे मैं छील कर डाल दूँगी।
तो मैंने इन्हें छील कर डाल दिया है और अब मैं इसमें डालने वाली हूँ सौंफ। तो अगर आप सौंफ खाते हैं तो आप उसका यूज़ कर सकते हैं, वरना आप स्किप भी कर सकते हैं। तो सौंफ मैंने इसमें डाल दी है। सौंफ का जो फ्लेवर है ना, वो बहुत ही अच्छा आता है हमारे जो खजूर में बनाऊँगी। तो मैंने इसे बढ़िया से एकदम बारीक चूरा बना लिया है और अब मैं इसे हमारे जो आटा हमने बना रेडी रखा था ना, उसमें मैं डाल दूँगी। तो ये देखिए मैंने ये सारी चीनी पिसी हुई इसमें डाल दी है और अब मैं इसमें डाल देती हूँ तिल। तो इससे हमारे जो खजूर है ना, उसमें क्रंच आएगा, एक नटी फ्लेवर आएगा। तो ये देखिए मैंने इसमें डाल दिए हैं और अब मैं सारी चीज़ों को हाथों से मिक्स कर लूँगी। तो सारी चीज़ों को मैंने हाथों से मिक्स कर ली है बढ़िया से। सारी चीज़ें मिक्स हो गई हैं और अब मैं इसमें मोयन के लिए घी डाल रही हूँ। तो ये मैं डालडा वाले घी का यूज़ कर रही हूँ, आप चाहे तो देसी घी का भी यूज़ कर सकते हैं, ऑयल का यूज़ भी कर सकते हैं। ऑयल से ये क्रंची तो बनते हैं पर सॉफ्ट नहीं होते हैं, इसलिए मैं आपसे बोलूँगी कि आप इसमें घी का भी यूज़ कीजिएगा। तो ये देखिए मैंने लगभग मेज़रमेंट में लगभग डेढ़ कप इसमें घी डाला है और सारी चीज़ों को मैं अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी। जो मार्केट में हलवाई बनाते हैं ना मीठी खुरमी या फिर मीठे पारे, तो उसमें वो डालडा और घी का ही यूज़ करते हैं। तो अब मैंने इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है और ये देखिए मैं इसे बढ़िया से हाथों से मसल मसल के इसका बढ़िया से जो मोयन है वो कर लूँगी। ये देखिए मैंने बढ़िया से इसे मोयन कर लिया है और इस तरह से हाथों से प्रेस कर रही हूँ तो ये लड्डू जैसे बन रहा है। और अब मैं इसमें थोड़ा सा पानी डाल के इसका डो बना लूँगी और इससे पहले मैं इसमें डालने वाली हूँ जो नारियल का बूरा होता है ना, ये अगर आप डालना चाहते हैं तो आप डाल सकते हैं या नहीं तो आप इसे टोटली स्किप कर सकते हैं। तो ये देखिए मैंने इसमें नारियल का बूरा डाल दिया है और अब मैं इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी। तो थोड़ा थोड़ा पानी डाल के मैं बढ़िया से इसका डो बना लूँगी। तो ये देखिए थोड़ा थोड़ा पानी मैं लेते जा रही हूँ और इसे मिक्स करते जा रही हूँ। तो जो हमारा डो है वो बनकर रेडी हो गया है और हमें इस डो को बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं बनाना है क्योंकि जो हमने सूजी का यूज़ किया है, अगर ये फूलेगी तो हमारा जो डो है बहुत ज़्यादा सख्त हो जाएगा और हमें जो हमारे खजूर बनाने में बहुत मुश्किल होगी। तो मैंने डो को हल्का सा सॉफ्ट ही गूथा है क्योंकि हमने चीनी का भी यूज़ किया है, तो सारी चीज़ों के साथ में अगर हम डो थोड़ा सा टाइट बनाएँगे ना तो ये बहुत ज़्यादा सख्त हो जाएगा। तो ये देखिए डो हमारा रेडी हो गया है और डो को मैंने हल्का सा सॉफ्ट गूथा है। तो ये देखिए डो हमारा बनकर रेडी हो गया है। मैं दिखाती हूँ आपको इसे कितना सॉफ्ट मैंने रखा है। तो ये देखिए कितना बढ़िया से सॉफ्ट हो गया है और मैं इसे ढककर रख दूँगी लगभग 10 से 12 मिनट के लिए। तो 10 से 12 मिनट हो गए हैं और हमारा जो डो है, हमारी जो सूजी है वो बढ़िया से फूल गई है और आप देख सकते हैं कि ये कितना सख्त हो गया है। अगर हम इसे और ज़्यादा सख्त डो बनाते तो हमें जो हमारे हैदराबादी खजूर है ना, बनाना मुश्किल हो जाते। तो ये देखिए मैंने डो को हल्का सा हाथों से मसल लिया है, थोड़ा सा सॉफ्ट कर लिया है और अब मैं इसका छोटा छोटा सा पेड़ा कट कर लूँगी। तो ये देखिए मैंने आधा पोर्शन इसमें से तोड़ लिया है और इसे इस तरह से बढ़िया से मैं मल लूँगी। ये देखिए, जिससे ये थोड़ा सा चिकना हो जाएगा हमारा डो तो हमें जो पेड़ा बनाना है और बेलना है वो बढ़िया से ईजिली हम इसे बेल पाएँगे। तो एक पेड़ा मैंने बनाकर रेडी कर लिया है और अब मैं ले लेती हूँ एक चॉपिंग बोर्ड जिसमें हमें इसे बेलना है। तो ये देखिए, एक पेड़ा बनकर रेडी हो चुका है और अब मैंने ले लिया है एक चॉपिंग बोर्ड जिसमें मैं इसे बेलूँगी। तो हमें इसे बहुत ज़्यादा मोटा नहीं रखना है, ना ही बहुत ज़्यादा पतला रखना है। तो ये देखिए, एक जो रोटी है वो मैंने बेल कर इसकी रेडी कर ली है और मैं इसे चाकू की हेल्प से बढ़िया से कट कर लूँगी। मैं आपको दिखाती हूँ कि मैंने कितना मोटा बेला है। ये देखिए इस तरह से। और अब मैंने एक चाकू ले ली है, उसकी हेल्प से मैं इसे कट कर लूँगी। इसके जो साइड्स हैं उन्हें मैं हटा दूँगी। ये देखिए इस तरह से मैंने सारी चीज़ों को कट कर लिया है। जिस भी शेप में इसे कट करना चाहते हैं आप कट कर सकते हैं। आप चाहे तो छोटे छोटे बिस्किट भी बना सकते हैं इसके, लेकिन मैं इसे इसी तरह से जो हैदराबादी खजूर है वो बनाने वाली हूँ। हैदराबाद में जो हम हम लोग इसे बोलते हैं मीठे पारे पर, हैदराबाद में इसे खजूर बोलते हैं। और जो हमने इसमें तिल का यूज़ किया है उस वहाँ पर भी इसी तरह से बनाते हैं और ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो ये देखिए जो इसके साइड्स हैं वो मैंने साइड में कर दिए हैं, हटा दिए हैं और इसका जो साइड में बचे हुए डो है ना उसका यूज़ हम बाद में करेंगे। तो इस तरह से मैंने इन्हें बढ़िया से कट कर लिया है और इसी तरह से मैं आपको दिखाती हूँ कि मैंने इन्हें डायमंड शेप में भी कट किया है। तो आप जिस तरह से इसे कट करना चाहते हैं आप कर सकते हैं। तो मैंने सारे जो हमारे खजूर हैं इन्हें मैंने एक प्लेट में निकाल लिया है। ये देखिए, और इस तरह से ये देखिए मैंने डायमंड शेप में भी कट कर लिया है। ये देखिए हमें डायमंड शेप बहुत इजीली है। थोड़ा सा चाकू को थोड़ा सा तिरछा करके कट करेंगे हम साइड्स की लाइंस को तो हम इसे डायमंड शेप भी दे पाएँगे। और ये देखिए मैंने ऑयल को गर्म कर लिया है बढ़िया से, बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम में गर्म नहीं किया है, एकदम लो फ्लेम में गर्म किया है। हम इन्हें आराम से सिकने देंगे जिससे ये अंदर से बढ़िया से क्रिस्पी और करारे फ्राई होंगे। तो सारे जो हमारे मीठे पारे हैं वो मैंने इसमें डाल दिए हैं और अभी मैं चम्मच से बिल्कुल भी नहीं चलाऊँगी, लगभग दो तीन मिनट तक इनको ऐसे ही फ्राई होने दूँगी, ये अपने आप ही ऊपर ऑयल में तैरने लग जाएँगे। तो ये देखिए ऊपर आ गए हैं ये ऑयल में और ये कितने बढ़िया से सिक कर रेडी हो गए हैं, अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो गए हैं और इन्हें मैं निकाल लेती हूँ एक स्पाइडर की हेल्प से। तो ये देखिए इस तरह से, जिससे इसका एक्स्ट्रा जो भी ऑयल होगा वो सारा नीचे निकल जाएगा। ये देखिए, और इसी तरह से हमारे जितने बचे हुए मीठे पारे हैं उन्हें भी मैं फ्राई कर लूँगी। इसकी फ्लेम को हाई नहीं करना है, एकदम लो फ्लेम में हम सारे हमारे जो मीठे पारे हैं उन्हें फ्राई कर लेंगे। तो मैंने सारे मीठे पारे इसमें डाल दिए हैं। हमारा दूसरा बैच भी बढ़िया से फ्राई होकर रेडी हो गया है और इसी तरह से जितने बचे हुए सारे मीठे पारे हैं उन्हें मैंने फ्राई कर लिया है। और अब मैं करती हूँ इसकी बढ़िया सी प्लेटिंग। तो मैंने एक प्लेट ले ली है और सारे हमारे जो हैदराबादी खजूर हैं उन्हें मैंने एक प्लेट में रख लिया है। और ये देखिए कितने बढ़िया गोल्डन ब्राउन सिक्कर रेडी हो गए हैं, कितने अच्छे लग रहे हैं ये और अंदर से बहुत ही अच्छे से सिके हैं। आप देख पा रहे हैं इसमें कितने बढ़िया से क्रैक्स आए हैं और इनका शेप भी कुछ डायमंड शेप में है और कुछ मैंने ट्रायंगल शेप में कट कर लिए हैं। तो मैं आपको तोड़कर दिखाती हूँ। ये देखिए कितने बढ़िया से ये सिक्का रेडी हुए हैं, कितने हाथों से मैं इस तरह से इन्हें प्रेस कर रही हूँ तो ये बढ़िया से उठ रहे हैं। और इसी तरह से आप भी इन्हें बनाकर ज़रूर ट्राई करें। इस होली में आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। आइए आपको आपकी फैमिली में हर किसी को पसंद आने वाले हैं। और अगर आपको मेरी रेसिपी, आपको मेरी मेहनत, नए नए आइडियाज़ अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, जिससे मेरी आने वाली की वीडियो के सारे नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। और अगर आपको मेरे वीडियो अच्छे लगते हैं तो आपकी फैमिली फ्रेंड में मेरे वीडियो को शेयर ज़रूर करें। तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, देखते रहिए मुझे यानी कि मेरे चैनल cooking with confidence को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।